हेलो दोस्तों, मैं दिनेश के वोरा, चैनल फाइव हिंदी पे आपका स्वागत है। जिसका डर था वही हुआ। बांग्लादेश से अच्छी खबर, इंडिया के लिए बुरी खबर। जी हाँ, अमेरिका और चाइना की ट्रेड वॉर, यहाँ पे ये अंदाज़ा ये लगाया जा रहा था कि इस ट्रेड वॉर का फायदा हिंदुस्तान उठा सकता है और उसकी जो इंडस्ट्रीज हैं वो कुछ ना कुछ प्रॉप अप कर सकती हैं इस मामले में, और ये इंडिया के लिए बहुत सुनहरा मौका है। छः महीने हो गए हैं ट्रेड वॉर को, लेकिन इंडिया की ओर से कोई ऐसा मूव नजर नहीं आता, इंडिया की इंडस्ट्री की ओर से कोई ऐसा मूव नजर नहीं आता जहां पे वो एग्रेसिवली चाइनीज मैन्युफैक्चरर से ये कहे कि आप हमारे यहां आ जाओ। कहीं पे कुछ नजर नहीं आ रहा है। अब ऐसा लग रहा है कि हम जैसे हताश होके बैठे हुए हैं कि वो अपने आप ही कोई आए, हमारा दरवाजा खटखटाए और कहे हिंदुस्तान हम आपके लिए तैयार हैं आने को, तो हम कर देंगे। कमाल की बात है कि हिंदुस्तान देखता रह गया और दुनिया के चार मुल्क, जी हां, बांग्लादेश, वियतनाम, ताइवान और साउथ कोरिया बाजी मार गए। अमेरिकन्स 12% चाइना के गुड्स कम खरीद रहे हैं, यानी कि उनका 12% जो गुड्स हैं, जो कि गारमेंट्स का है, मशीनरीज का है और बाकी चीज़ों का, इलेक्ट्रॉनिक गुड्स का है, वो कम हो गया है। अब अमेरिकन सिटीजन्स और अमेरिकन जो बाकी जो कंपनीज हैं, they are looking at four countries और वहां से इंपोर्ट्स बढ़ गए हैं। कमाल की बात यह कि ये चार देश फायदा उठा गए, South Korea, Taiwan, Vietnam, Bangladesh, और हम सिर्फ सोच रहे हैं, हम सोचते ही रह जाएंगे क्योंकि हम एलिफेंट हैं, हमें मूव करने की आदत नहीं है। जब तक हम मूव करते हैं, हम जब तक 100 मीटर की दूरी तय करते हैं, तब तक दूसरे मैराथन तय कर चुके होते हैं। तो ये मतलब पीछे बहुत बहस हुई कि चाइना का ट्रेड वॉर हो रहा है, क्या इंडिया स्थान ले सकता है। हम सिर्फ टीवी के ऊपर बहस कर रहे हैं, हम प्रेस में बहस कर रहे हैं, हम सिर्फ चर्चा कर रहे हैं, हम ना आगे नहीं बढ़ सकते कभी इस ढंग से। हम लोगों को एग्रेसिवली इनवाइट नहीं कर रहे हैं वहां से। कोई आपके घर में आएगा, आपका कोरियर की तरह दरवाजा खटखटाएगा, कोई कहेगा जी मैं आ गया हूं आपके यहाँ फैक्ट्री लगाने, फिर आप नखरे करेंगे। इंडिया दरअसल एक इतना एक्सपेंसिव डेस्टिनेशन है एक्सपोर्टर्स के लिए और इंडस्ट्री के लिए। लैंड महंगा है, लेबर महंगी है, पावर महंगी है, टैक्सेशन लॉज इतने कॉम्प्लेक्स हैं, कोई आना नहीं चाहता। सैमसंग ने अपनी टीवी की फैक्ट्री जो चेन्नई में थी वहां पे साउथ में, वो बंद कर दी। अब सीधे सीधे टीवी वो वियतनाम और बाकी कंट्री से मंगा रहे हैं। हमारे हालात तो ये हो रहे हैं। लोग क्यों आएंगे हमारे यहां जब हमारे यहां वातावरण नहीं है? सरकार कोई भी रिफॉर्म करने को तैयार नहीं है। पांच साल से मोदी सरकार थी, एक भी रिफॉर्म नहीं किया। ना लैंड रिफॉर्म्स है, ना लेबर रिफॉर्म्स है, ना पावर रिफॉर्म्स है, ना टैक्सेशन रिफॉर्म्स है। एक जीएसटी आया, लेकिन जीएसटी इतना कॉम्प्लिकेटेड है, लोग डरते हैं उससे। अब ये फायदा किसने उठाया? मैंने बताया चार कंट्रीज। अब अमेरिका के अंदर वियतनाम का जो एक्सपोर्ट था 36% बढ़ गया, ताइवान का एक्सपोर्ट 23% बढ़ गया, साउथ कोरिया का एक्सपोर्ट 12% बढ़ गया। और सबसे खुशी की बात देखिए, अपना पड़ोसी बांग्लादेश 14% उसका एक्सपोर्ट अमेरिका को बढ़ गया पिछले छह महीने में। और अब चाइनीज मैन्युफैक्चरर्स बांग्लादेश में आ रहे हैं, म्यांमार में आ रहे हैं और उनसे कह रहे हैं कि हम आपके यहाँ फैक्ट्री लगाना चाहते हैं।
इंडिया उस पिक्चर में कहीं आता ही नहीं है। इंडिया को तो कोई एक तरह से कहा जाए तो कंसिडरेशन जोन में भी नहीं है किसी चाइनीज मैन्युफैक्चरर का कि हम आके आपके यहाँ फैक्ट्री लगाना चाहते हैं। ये दुर्भाग्य की बात है, अनफॉर्चुनेट एकदम से। कभी कभी मुझे लगता है कि हम कहने को एलिफेंट हैं, हम कभी टाइगर नहीं बन पाएंगे। हमसे बांग्लादेश आगे निकल गया। इस बजट के अंदर आया कि हम जी मेगा फैक्ट्रीज लगाएंगे। कौन आएगा आपके यहाँ? इतना महंगा लैंड है, इतनी महंगी वहां पे लेबर है, इतना महंगा सब कुछ है, कौन आएगा यहाँ पे साहब? और मेगा फैक्ट्री के लिए जो आपको रिफॉर्म चाहिए वो करने को आप तैयार नहीं है। अगर आपको सीखना है तो फिर आप बांग्लादेश से सीखिए कि उन्होंने मेगा फैक्ट्रीज कैसे लगाई। उनकी जो गारमेंट की जो मेगा फैक्ट्रीज हैं वो वर्ल्ड क्लास है, ग्रीन फैक्ट्रीज हैं। उनके यहाँ तो सौ से ऊपर ग्रीन फैक्ट्रीज हो गई, इंडिया में तो पांच भी नहीं है टोटल मिला के। तो अगर मेगा फैक्ट्री का कॉन्सेप्ट सीखना है तो let Indian experts go to Bangladesh and learn from them कि how how to do it. हम सिर्फ मेगा फैक्ट्री की बात करेंगे, लगाएगा कौन सा, कौन आना चाहेगा, किसके किसकी किसको पड़ी कि इंडिया में आके लगाएगा, जब लोगों के पास बांग्लादेश में मौका है, म्यांमार म्यांमार में मौका है, कंबोडिया में मौका है, या बाकी साउथ कोरिया में, ताइवान में मौका है, तो इंडिया में क्यों आएगा यहाँ पे? अब फायदा तो जिसने उठाना था वो तो उठा के चले गए, ये चार कंट्री ले गए फायदा। हम छह महीने सिर्फ टीवी में बहस कर रहे हैं कि India can occupy the place vacated by China, India can do. हम can do कर सकते हैं, हम डूइंग नहीं कर रहे हैं, हम डू नहीं कर रहे हैं, हम कर ही नहीं रहे हैं, हम सिर्फ सोच रहे हैं। सिर्फ यही हाल है कि हम सिर्फ सोचते रह जाएंगे और बाकी कंट्रीज आगे चले जाते हैं। और फिर हम कहते हैं कि हम पांच साल के अंदर बहुत बड़ी पांच ट्रिलियन डॉलर की इकॉनमी बन जाएंगे। नहीं बनते साहब, मैंने कल ही बता दिया था, थ्री पॉइंट सेवन फाइव तक पहुंच गए और चार अगर टच कर गए पांच साल में तो बहुत बड़ी अपने आप को भाग्यशाली समझिएगा, भाग्यशाली समझिएगा, मैं कह रहा हूं। तो ये था एक खबर बहुत अच्छी बांग्लादेश के लिए, लेकिन इंडिया के लिए दुर्भाग्यपूर्ण खबर कि इंडिया उस पिक्चर में कहीं नहीं है। तो चैनल फाइव हिंदी पे आज के लिए सिर्फ इतना ही। आ, आप हमारे साथ बने रहिएगा, आ, उसका आप सब्सक्राइब भी कीजिएगा, बेल आइकन का बटन भी दबाइएगा, जैसे नया एपिसोड आता है आप तक पहुंचेगा। तो शुक्रिया आपका हमारे साथ बने रहने के लिए।